पब्लिक टीवी आपकी आवाद करने पर पूछे गए सवाल पर कहा कि पता नहीं उन्होंने क्या सोच करी कहा है जहां तक भारत की बात है तो पिछले कुछ वर्षों में तो देश ने अथात तरक्की की है कि पुरूंत जो रेस्क्यू ऑपरेशन था वो अवल में ला लिया गया एंडी आरफ एंडी आरफ ने तुरूंत कारवा यह भी करदी और उसी का नतीज़ा है कि बहुत बड़ी सख्या में यात्रियों का बचाव भी उपाया है यह सच है कि अभी पद्राई और स्याथिक प्रभावी उनकी बात होगी किस तरह से आज आज आप देखे समझार पत्रों में भी हैं सुत्रों में भी तो जिस परकार से कह रहे हैं कि हमें किस परकार सीना ने तत्काल आकर कि हमने नाकेबल बचाया कि समय हमें बताते भी जहां कड़े हो वहां चिपक जाओ उस चिटान को पकड़े अखो बिल्कुल जैसे घर परिवार के सदस्यों का बचाव किया जाता है उ स्वार के युद्ध के समय युद्र काल में तो परशंस्निये काम करने के लिए जानी जाती है लेकिन शांतिक काल में जो इनकी भुंदिका रहती है चाहे वह सतभावना के तौर पर झाहे वहतर स्वाक्म की तौर्टास्तमिंग नहीं होता, मुझे लगता ही एवसर है हम आ सब्सक्राइब करें इस बाद में बाद जोड़ करके इस भाइस को आगे बढ़ाने का पाप दी करूं सब्सक्राइब करें लिए कि क्यों कहा गया लेकर आप अजादी से लेकर के आई तक कि मेचना करम पे आपकी नज़र नहीं है क्या आप इस बाहर पर विश्वास कर सकते हैं बारत इस समय ना केवर विश्व का सबसे बड़ा लोग तर्थ बलके मदर आफ डेमोक्रेसी के नाम से जाना भारत लोग तर्थ की जन्नीश है उनीश सो से लेकर के आज तक जो एक साथ दूसरे देश आज़ाद हुए थे उनका क्या हुआ और क्या रहा तो कहने के अवश्वक्रत भारत में एक एक दिन में लोग तर्थ मस्भूत हुआ यहां तक कि जब अमर जन्सी जैसी चितार्मी पर्चनौती का सामना करना पड़ा उनीश सो पचलतर में तो सारा का सारा देश एक साथ एक अत्रिद होकर के लोग तर्थ को महाल करने के लिए सामने आए तो मुझे लगता है कि यह ना केवल भारतिय सत्सकारों और मर्यादा बलके भारतिय नागरी को की लोग तांत्रिक सोच का भी बमान है इस परकार की टिपने का